नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि चार मई के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट्स के बारे में। तो HPU के जो PG Degree डिप्लोमा के रिजल्ट हैं वो सारे जारी हो चुके हैं, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ HPU के विद्यार्थी जो है वो अपनी आंसर शीट चेक कर सकते हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ HPU UG की चार साल की जो डिग्री है वो यहाँ पे फंसती हुई नजर आ रही है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ Nauni University में यूजी और पीजी की प्रवेश परीक्षाएँ जो है वो शुरू होने जा रही हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। साथ में ही सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की यूजी पीजी B.Ed के लिए जो है वो एंट्रेंस एग्जाम का शेड्यूल जारी हो गया है और ये फॉर्म कब से भरे जाएंगे तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। साथ में ही UGC NET के लिए दस तक जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे UGC NET की बात करें तो दस मई तक जो है वो जो भी अभ्यर्थी हैं वो UGC NET के लिए अप्लाई कर सकते हैं। UGC NET की परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों को यहाँ पे एक अतिरिक्त मौका जो है वो मिला हुआ है, तो और इसका एग्ज़ाम जो है वो सोलह जून को आयोजित करवाया जाएगा। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं जो UGC NET के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो जल्दी से दस मई तक जो है वो इसके लिए अप्लाई कर लें। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Y S Parmar horticulture university Nauni से संबंधित रहेगा। तो नौनी विश्वविद्यालय में यूजी व पीजी की प्रवेश प्रक्रिया शुरू। तो doctor Yashwant Singh Parmar horticulture university Nauni के एकेडमिक सेशन दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए यूजी पीजी कोर्सेज के लिए प्रवेश प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है, जिसमें इच्छुक अभ्यर्थी जो है वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर इसके लिए जो अप्लाई है वो कर सकते हैं। तो इसमें जितने भी विभिन्न यूजी और पीजी के कोर्सेज हैं उसके लिए जो अप्लाई है वो होने जा रहा है। तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं या जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं जो यहाँ पे Y S Parmar horticulture university में यूजी या पीजी के कोर्सेज करना चाहते हैं वो इसके लिए जो है वो जल्दी से अप्लाई कर लें। और इसके लिए जो अप्लाई करने की डेट रहेगी वो अट्ठाईस जून रहेगी और पीजी के लिए जो डेट रहेगी वो यहाँ पे बीस जून जो है वो लास्ट डेट रहेगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU से संबंधित रहेगा। तो HPU में यूजी की चार साल की डिग्री फंसी। तो हिमाचल प्रदेश में चार साल की ग्रेजुएशन का खतरा मंडरा रहा है। इस साल प्रदेश यूनिवर्सिटी चार साल का यूजी डिग्री कोर्स शुरू करने जो है वो जा रही है। इसके पीछे वजह यह है कि सरकार ने HPU को अभी तक चार साल की डिग्री कोर्स को लेने की मंजूरी जो है वो नहीं दी है, लेकिन HPU चाहता है कि यहाँ पे जो डिग्री है चार साल की वो लागू हो। सरकार की ओर से गठित एग्जीक्यूटिव कमेटी की मोहर इस प्रपोजल पे जो है वो नहीं लगी है। ऐसे में अब ये कहा जा सकता है कि अगले साल ही यूजीसी के चार साल की डिग्री कोर्स को लेके नियम फॉलो किए जाएंगे। आपको बता दें कि कॉलेजों में चार साल की डिग्री को लेकर यूनिवर्सिटी ने सिलेबस तैयार कर दिया है। सिलेबस को लेके गठित बोर्ड ऑफ स्टडीज़ ने भी चार साल यूजी कोर्सेज के सिलेबस को जो अप्रूवल है वो दे दी है। अब मामला सरकार के पास लटक गया है। हालांकि चुनाव आचार संहिता के चलते भी HPU की ये फाइल लटक गई है। उधर जून माह में कॉलेजों में नए एकेडमिक सेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा और उसमें दाखिले शुरू हो जाएंगे। अब दाखिले के दौरान छात्रों को चार साल की डिग्री कोर्स को लेकर ऑप्शन हो नहीं होगा। तो HPU इस बार दुविधा में है कि कॉलेजों में प्रोस्पेक्टस किस तरह से छापे जाएं। वहीं दाखिले के दौरान यूजी छात्रों को चार साल के स्नातक कोर्स पर क्या कहा जाए। यूनिवर्सिटी ने इस मामले को सरकार से पूछा है कि आखिर वह क्या करे। गौर है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इस साल से चार साल की यूजी डिग्री अनिवार्य कर दी है। सभी राज्यों में चार साल का यूजी कोर्स शुरू हो गया है, लेकिन हिमाचल में इसके लिए अगले सेशन तक का इंतजार जो है वो करना पड़ सकता है। बाकी अगर सरकार मंजूरी दे देती है तो इस साल से लागू हो जाएगी, अदरवाइज यहाँ पे लागू नहीं होगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU के जो पीजी के रिजल्ट है उनसे संबंधित रहेगा। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने शुक्रवार को पीजी के विभिन्न डिग्री और डिप्लोमा कोर्सेज के जितने भी रिजल्ट हैं वो जारी कर दिए हैं। तो छात्र जो है वो HPU की वेबसाइट पे जाके अपना रिजल्ट देख सकते हैं। HPU के यहाँ पे controller of examination professor Shyam Lal Kaushal ने बताया कि परीक्षा परिणाम जो है वो यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपलोड कर दिए गए हैं और जो छात्र है वो अपनी आईडी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करके अपना रिजल्ट जो है वो HPU का जो एन स्टूडेंट पोर्टल है वहाँ पे देख सकते हैं। तो जो भी डिग्री डिप्लोमा के यहाँ पे रिजल्ट है पीजी के वो पिछले कल जो है वो जारी हो गए हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट भी जो है वो आपका HPU से संबंधित ही रहेगा। तो विद्यार्थियों को उत्तर पुस्तिकाएं स्वयं चेक करने का मौका देगा HPU. तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के तहत रामपुर व संजौली कॉलेजेस के में अंग्रेजी में जो छात्र फेल हुए हैं उनके मामले को लेकर एक कमेटी गठित हुई थी और कमेटी ने शुक्रवार को प्रशासन को रिपोर्ट सौंप दी है। प्रशासन ने विश्वविद्यालय स्तर पर गलती न पाए जाने का निर्णय लिया है। छात्रों को उत्तर पुस्तिकाओं को स्वयं जाँच करने की छूट दी है। इससे भी छात्र संतुष्ट नहीं होते तो वो री वैल्यूएशन कर सकते हैं। एक सप्ताह का समय छात्रों को री वैल्यूएशन के लिए दिया जाना है। अगले एक महीने में दोबारा से विश्वविद्यालय प्रशासन परिणाम घोषित कर देगा। शुक्रवार को जो है वो यहाँ पे वाइस चांसलर कार्यालय में रिपोर्ट जो है वो सौंपी गई। कमेटी की बैठक में विषय से जो भी अंग्रेजी के एक्सपर्ट थे टीचर्स, उन शिक्षकों को दोनों ही कॉलेजों के छात्रों की उत्तर पुस्तिकाओं को देखा गया। अभी तक कमेटी ने ईआरपी सिस्टम व ऑनलाइन नंबर अपलोड करने सहित अन्य जांच की। उत्तर पुस्तिकाओं का आकलन भी अंग्रेजी विभाग के जो शिक्षक थे उन्होंने ही वहाँ पे किया। इसमें शिक्षकों की ओर से दिए गए अंक व सिस्टम में कोई गलती फिलहाल नहीं देखी गई है। कमेटी पहले वीरवार को अपनी रिपोर्ट इस यूनिवर्सिटी में सौंपने जा रही थी, लेकिन प्रशासन के आदेश के बाद दोबारा से बैठक करने के बाद इस पर कई छात्रों के हितों में फैसला लिया है। संजौली व रामपुर कॉलेज में यहाँ पे इंग्लिश के थर्ड सेमेस्टर के छात्रों के फेल होने के मामले में छात्र व अभिभावक परेशान है। इस पूरे मामले में छात्रों की ओर से मांग करने के बाद जो प्रशासन है उसने कमेटी गठित करी थी। अब कमेटी में उन्होंने ये बोला कि अगर छात्र यहाँ पे फिर भी संतुष्ट नहीं है तो वो अपनी उत्तर पुस्तिकाओं को स्वयं देख सकते हैं और अगर वहाँ पे उनको कोई डाउट है उसके बाद वो री वैल्यूएशन भी, भी फिल कर सकते हैं और जो री वैल्यूएशन का रिजल्ट है वो एक महीने के अंदर जो है वो घोषित कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट अपडेट की बात करूँ तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी से संबंधित रहेगा। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी अठारह प्रवेश परीक्षाओं के लिए शेड्यूल जो है उसने तय कर दिया है और नौ से उन्नीस जून तक ये परीक्षाएं होंगी और इसके लिए जो पोर्टल है वो छः मई से खुलेगा और सताईस मई तक इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकेंगे। तो पहली बार सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी अपने स्तर पर जो है वो अठारह विषयों में पीजी प्रवेश परीक्षाएँ करवाने जा रहा है। इसके लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। प्रवेश परीक्षाओं से संबंधित जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों को यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर मिल जाएगी। इसमें जो है वो डेट वाइज जो एंट्रेंस एग्जाम होगा उसकी डिटेल दी है। तो प्रवेश परीक्षा नौ जून से लेकर उन्नीस जून तक होंगी। आवेदन करने के लिए छः से लेकर सताईस मई तक विद्यार्थी जो है वो यहाँ पे पोर्टल के थ्रू आवेदन कर सकते हैं और ये पोर्टल जो है वो यहाँ पे छः मई को ओपन हो जाएगा। अब ये फॉर्म कैसे फिल करना है, जैसे छः मई को ये आएगा मैं आप लोगों को जो है वो इन्फॉर्म कर दूंगा। तो इसमें यूजी, पीजी और B.Ed के लिए जो फॉर्म है वो फिल होंगे और इनका जो शेड्यूल है वो भी जारी हो गया है। तो दोस्तों तुम्हारे आज के कुछ एक अपडेट्स, अगर आपको वीडियो फिर यहाँ पे इन्फॉर्मेटिव लगी, अगर आप लोगों को यहाँ पे फिर भी कोई डाउट है तो आप लोगों ने मेरे टेलीग्राम चैनल को जो है वो ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे ही आपका जो भी डाउट होगा या जो भी क्वेरी होगी तो आप लोगों ने वहाँ पे मुझे जो है वो एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट और क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों तुम्हारी आज की वीडियो अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।